हेलो दोस्तों, Ok Jobs के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों, जो हमारे पास <clears throat> साइंस की जो पार्ट चल रहा था दोस्तों फिजिक्स का, वो जनरल फिजिक्स के जितने भी एमसीक्यूज थे ना, उनका हमारे पास पार्ट वन टू थ्री, तो अपना पास आज है दोस्तों पार्ट फोर, जिसको अपन लोग आपको पढ़ाने वाले हैं। हमने लास्ट वीडियोज को जिसमें पढ़ाया है, जितने भी क्वेश्चन मैं आपको 60 क्वेश्चन करा चुका हूँ, उन्हीं क्वेश्चंस को आप एक बार देख लेना दोस्तों, जो आप लोगों के बहुत काम के रहेंगे। अब जो हम लोग आज पढ़ने वाले दोस्तों, उसमें से 60 के बाद कौन सी गिनती आती है, इकसठ आती है, तो उसको आप लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारे पास सिक्सटी पर है। तो देखो, आपका समय नहीं खराब करते, सीधा हम क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। ये क्या कह रहा है, एक तुल्यकारी उपग्रह घूमता है पृथ्वी के इर्द गिर्द। मैंने आपको बताया था, चाहे हमारे पास जो लास्ट वीडियो का पार्ट नंबर थ्री है ना, उसमें आपको तीनों चीज़ें बताई थी दोस्तों। अगर ये मेरे पास पृथ्वी है, ये मेरे पास भूमध्य रेखा है, अगर दोस्तों इसके चारों ओर इसी के तल में अगर पृथ्वी अगर कोई सैटेलाइट घूमता है तो ऐसे करके उपग्रह घूमता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, भूस्थिर। क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको भूस्थिर बोलते हैं। तो इसको भूस्थिर बोलेंगे तो देखो आप लोग इसमें देखोगे कि ये जो है इसको किस नाम से जाना जाता है, भूस्थिर उपग्रह इसको बोलते हैं। लेकिन दोस्तों अगर कुछ एंगल पर घूमे ना ऐसे करके, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, भूतुल्यकालिक। क्या बोलते हैं, भूतुल्यकालिक। ये चीज़ मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी आ, अच्छी तरीके से समझाई है। तो भूतुल्यकालिक क्या हो जाएगा दोस्तों, उपग्रह हो जाएगा। तो ये आपको समझना है, ठीक है। अब आप लोग देखो ये घूमते कहाँ है दोस्तों। अगर ये घूमते हैं दोस्तों, यहाँ पर इधर क्या होता है, पूरब, इधर क्या होता है पूरब के बाद यहाँ होता है दोस्तों पश्चिम, इधर क्या होता है पूरब, इधर क्या होता है पश्चिम। और ये कहाँ से कहाँ गति करते हैं दोस्तों, पश्चिम से पूरब की ओर। कहाँ गति करते हैं, पश्चिम से पूरब की ओर। और उसमें अगर पूछे ना दोस्तों आप लोगों से, ये भी ये दोनों का आंसर तो ये आता है, लेकिन आपसे अगर ऐसे पूछे और आपको गति वाली कंडीशन आए ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके आपसे पूछे, तो इस कंडीशन में ये सैटेलाइट है ना, ये जो उपग्रह है, ठीक है, तो ये दोस्तों कहाँ घूमते हैं, उत्तर से दक्षिण की ओर, ठीक है। इसकी भी दिशा पूछ सकता है। और ये देखो क्वेश्चन है ना, एसएससी 2011 के अंदर आया हुआ है, समझ रहे हो आप लोग कब आया एसएससी 2011 के अंदर। तो इसमें आपने ऑप्शन लगाया दोस्तों B, that is correct answer. Next question की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर दोस्तों 62। 62 क्या कहता है, 62 में देखिएगा, एक ऊंची इमारत से एक गेंद को 9.8 मीटर पर सेकंड के एक समान पर सेकंड के एक सेकंड स्क्वायर आएगा। टाइपिंग एरर है, क्या है, त्वरण है ये, ठीक है। आगे देखो क्या लिखा हुआ है, त्वरण लिखा हुआ है, और मैंने त्वरण का मात्रक बताया था। यही गलती पकड़ में आ जाती है कि आपको अगर पढ़ाई कर रखी है तो चीज़ें समझ में आ जाती है कि <clears throat> गिराया गया है इतने वेग त्वरण से और तीन सेकंड के बाद उसका वेग क्या होगा। सवाल हमसे ऐसे कह दिया है कि एक इमारत है, उससे हम लोगों ने एक ऊंची इमारत से गेंद को ना ऐसे करके डाल दिया, तो हमें ना तो उसकी ऊंचाई दी है और हमसे पूछ लिया कि हमने इसको फेंक दिया है। हम लोग छत से कूद जाते हैं तो उसके बाद हमसे कहता है कि तीन सेकंड बाद हमारा वेग कितना होगा, ये हमसे पूछा गया है। इसको मैंने यहाँ जैसे मान के चलो यहाँ आना था और इसको यहाँ तीन सेकंड के बाद यहाँ आते तो यहाँ इस पोजीशन पे इसका वेग कितना है, इस पोजीशन पे वेग कितना है। तो हमने ना आपको पढ़ाई थी दोस्तों, जब मैंने कहा था जब हम लोग ऐसे गति करते हैं, कैसे गति करते हैं, ऐसे गति करते हैं, तो कौन सी गति होती है, सरल रेखीय है। तो उसमें हम लोग क्या लेते हैं दोस्तों, हम लोग कौन सा त्वरण काम में लेते हैं, ये वाला, ठीक है। लेकिन बात जब आ जाती है ऊपर और नीचे की, तो उसमें हम लोग क्या काउंट करते हैं दोस्तों, ग्रेविटी। कौन काउंट करते हैं, ग्रेविटी। ऊपर जाते हैं तो पॉजिटिव, सॉरी नीचे जाते हैं तो नेगेटिव पॉजिटिव, और ऊपर जाते हैं तो दोस्तों क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ऊपर जाएंगे तो नेगेटिव, नीचे आएंगे तो पॉजिटिव। अब यहाँ अगर बात दोस्तों अगर इस तरह की हो रही हो तो मैं आपको पहला समीकरण बताता हूँ। गति के दोस्तों कितने समीकरण थे, तीन समीकरण थे दोस्तों, b बराबर u plus A T, एक क्या है s बराबर क्या है U T plus half A T square, ठीक है। और मेरे पास और क्या था दोस्तों, we square बराबर U square plus two A S. ये कंडीशन हमारे पास थी, तीन समीकरण थे कि नहीं थे। यहाँ दोस्तों अंडर the gravity हम लोग जा रहे हैं, तो ए का जो मान है दोस्तों, ए का मान किस, ए किससे मैच करेगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ अब हम लोग सरल रेखा में गति नहीं कर रहे हैं, हम कहाँ कर रहे हैं, ऊपर से नीचे गति कर रहे हैं, ठीक है। हम एक स्ट्रेट लाइन में गति नहीं कर रहे हैं, हम लोग यहाँ से और यहाँ नहीं जा रहे हैं, ए से ना तो बी आ रहे हैं, ना हम लोग बी से कहाँ रहे हैं दोस्तों, ए आ रहे हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये दोस्तों क्या हो रहा है, under the gravity up and down, down and up, ये वाली पोजीशन आ रही है। तो अब दोस्तों हम लोग ऊपर से कहाँ रहे हैं, नीचे, तो देखो नीचे आ रहे हैं तो पॉजिटिव होगा। मैं इसको कन्वर्ट कर रहा हूँ, यहाँ से हमारा वैल्यू आएगा बी बराबर you plus क्या हो जाएगा, जी टी। अब अपने आप दिमाग में बिठा लेना एक चीज़ को कि दोस्तों जब जब बात किसकी हो दोस्तों, अगर किसी इमारत से गिरने की हो, क्योंकि यहाँ ना वी क्या है दोस्तों, यहाँ देखो अगर जब मैं आपको बताऊं बी क्या है दोस्तों, अंतिम वेग है। बी क्या है, मैंने आपको अभी पढ़ाया भी था तो भी बताया था, ये अंतिम वेग है। और यहाँ पर मैं बात करूंगा यू, यू क्या है दोस्तों, प्रारंभिक वेग है। यू क्या है, इसको हम बोलेंगे दोस्तों प्रारंभिक वेग। प्रारंभिक वेग वो होता है जो प्रारंभ में उसको स्टार्टिंग में होता है, अंतिम वेग वो होता है जो उस कंडीशन में वो होता है। जैसे मैंने कहा कि एक मोटर गाड़ी है, वो ए बिंदु से कहाँ जा रही है दोस्तों, बी पर। कहाँ जा रही है, बी पर। यहाँ इसका वेग जीरो है और दोस्तों इस कंडीशन में इसका वेग क्या है, वी। अब मेरे से कहा गया था कि दोस्तों इसको इमारत से गिराया गया था, इमारत पर उड़ तो रहा नहीं था, इमारत भी इस तरह, ये भी स्थिर था, तो इसका प्रारंभिक वेग क्या हो जाएगा। देखो एक ही जगह हमने क्या किया दोस्तों, जी किया, एक ही जगह हमने क्या किया, जी, और वो भी कौन सा किया, प्लस। प्लस क्यों किया, क्योंकि वस्तु ऊपर नहीं जा रही है, नीचे से ऊपर नहीं जा रही है, हम लोग कहाँ रहे हैं, ऊपर से नीचे आ रहे हैं, हम लोग गुरुत्वाकर्षण के डायरेक्शन में ही है। पृथ्वी जो जी लगता है वो कहाँ लगता है, वो भी नीचे लगता है, और हम भी कहाँ रहे नीचे, इसलिए ए का मान, जी का मान क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। तो यहाँ हमारे पास यू का मान दोस्तों क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम लोग देखेंगे यू का मान क्या हो गया दोस्तों, पॉजिटिव। यहाँ ये चीज़ देखने को मिलेगी, तो v बराबर क्या हो जाएगा, जीरो प्लस ये क्या हो जाएगा, जी इंटू टी। अब सुनो, यहाँ पर g का मान हमको कितना दिया है, p का मान कितना आ जाएगा, g इंटू टी, और g का मान कितना हो जाएगा, 9.8। कितना हो जाएगा, 9.8, और t कितना दिया है, 3। तो हमारे पास मान कितना आ जाएगा, नौ आठ दिया चौबीस, नौ तीन सत्ताईस और दो उनतीस। तो मेरे पास कितना आ गया, उनतीस।
पॉइंट चार। अब देखो ये क्या दिया हुआ था मीटर, तो इसका मान कितना आ जाएगा दोस्तों, वेग की यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकंड। आप देख लो सवाल में ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, उनतीस पॉइंट चार का दोस्तों एक ही ऑप्शन है, दैट इज करेक्ट आंसर होगा 29.4, that is correct answer option number C. समझ में आ गया होगा आपको न्यूमेरिकल पूरा, ये इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, ऐसे न्यूमेरिकल आपको आएंगे दोस्तों तो वो आपको ध्यान रखना है। आगे हम लोग बात करते हैं देखो <clears throat> कि अगर इस तरह की कंडीशन हो रही है, आगे हम लोग चले, पावर या शक्ति का मात्रक क्या होता है। देखो मैंने आपको पावर का फॉर्मूला पढ़ाया था दोस्तों, पावर बराबर क्या होता है, कार्य बटे क्या होता है दोस्तों, समय। कार्य बटे क्या होता है, समय। आप लोग फॉर्मूले को याद आपने कर लिया। कार्य बराबर क्या होता है दोस्तों, बल इंटू क्या होता है, विस्थापन। बल इंटू क्या होता है, विस्थापन। और इसको ओपन करते हैं अपन लोग, ठीक है, और इसको हम लोग ओपन करते बटे क्या हो जाएगा, समय। तो ये चीज आप लोग देखो, आपने ये कर लिया। अब हम लोग देख रहे हैं बल का मात्रक, बल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान इंटू क्या होगा दोस्तों, त्वरण। द्रव्यमान इंटू क्या हो जाएगा, त्वरण। और गुना में क्या लिख रहा है दोस्तों, विस्थापन। क्या लिख रहा है यहाँ पे, विस्थापन। रटना तो हमको है ही नहीं जिंदगी में कभी। उसके बाद दोस्तों क्या हो जाएगा, समय। आप लोग बताओ मुझे, ये मैंने समय लिख रखा है, हम लोग इसका मात्रक निकालते हैं। बताओ द्रव्यमान का कितना होता है, किलोग्राम। इसका कितना होता है त्वरण का, मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, ये आपको आता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। विस्थापन का कितना होता है, मीटर, और नीचे क्या लिखा हुआ बताओ, सेकंड। अब आप लोग इसको सॉल्व करो। हमने देखा पावर का, तो यहाँ पर क्या है, केजी, अब इंटू मीटर है, इंटू भी क्या है, मीटर है, और नीचे क्या आ जाएगा दोस्तों, सेकंड का स्क्वायर है, इंटू सेकंड है। अब आप बताओ क्या आएगा, केजी है, ये केजी है, मीटर का मीटर से करेंगे तो क्या हो जाएगा, मीटर स्क्वायर हो जाएगा, और नीचे सेकंड का सेकंड से करेंगे तो सेकंड का क्या हो जाएगा, क्यू। सवाल में देखो इस तरह दिया हुआ है, क्या ऑप्शन इस तरह नहीं दिया, ऊपर ले जाने के लिए बोल रहा है। तो आप बताओ इसको ऊपर ले जाओगे तो आप बताओ ऊपर क्या करोगे, केजी है, ठीक है, इंटू मीटर स्क्वायर है, और जब दोस्तों ये ऊपर आएगा तो क्या हो जाएगा, सेकंड की पावर क्या हो जाएगा, माइनस के तीन आ जाएगा कि नहीं आएगा answer, KG into metre square into second की पावर माइनस के तीन। तो ये मेरे पास करेक्ट आंसर आएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी। आपको कोई भी दिक्कत आए तो आप आराम से इसमें देख सकते हो कि मैंने आपको इस सॉल्यूशन को आपको भी इसी तरीके से सॉल्व करना है, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें आपको याद नहीं होंगी ना दोस्तों, आप रटोगे तो आप लड़ाई में मारे जाओगे, आप लोग फेल हो जाओगे। ध्यान रखना, रटने से कोई चीज़ याद नहीं होती, कंसेप्ट करने से याद होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है दोस्त सिक्सटी फोर, ठीक है। तो ये हमारे पास एक केस नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है। मैंने आपको बताया था कि केस नली में कौन से तरल होते हैं दोस्तों, वो ऊपर की ओर चढ़ता है। केस नली में दोस्तों वही तरल होता है, जैसे करके हमने एक केस नली का इसके हम लोग देखते हैं कि जिसका पृष्ठ तनाव क्या होता है ज़्यादा, एक तो वो चढ़ते हैं। दूसरा मैंने आपको बताया था कि पृष्ठ तनाव जिसका क्या होगा ज़्यादा, एक तो ये कंडीशन थी जिसका पृष्ठ तनाव दोस्तों क्या होगा ज़्यादा होगा, एक तो वो ऊपर चढ़ेगा पहली चीज, या जो पृष्ठ को क्या करता है दोस्तों भिगोता है, पृष्ठ को क्या करता है, पृष्ठ को भिगोता है, वही ऊपर चढ़ेगा, ठीक है। वही क्या होगा दोस्तों ऊपर चढ़ेगा, अन्यथा नहीं चढ़ेगा, अन्यथा चढ़ेगा नहीं, नीचे आ जाएगा। तो वो कंडीशन मैं ऊपर चढ़ने वाली ले रहा हूँ, अगर नीचे वाली हो जाए पृष्ठ तनाव क्या हो जाएगा कम, और पृष्ठ को वो भिगोएगा नहीं तो वो क्या आ जाएगा डाउन आ जाएगा। ये दो चीज़ तो आपको ऐसे करके देखनी है। तो यही हमसे पूछ रहा है कि अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है तो इसका कारण क्या है, इसका कारण है तरल जल की अपेक्षा अधिक छान है। अरे ये नहीं है भाई, तरल का ताप ये भी नहीं है, तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा क्या होता है कम।
ये भी नहीं है, ठीक है। तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा क्या होता है, अधिक, ये करेक्ट है क्योंकि मैंने कहा कि जिसका पृष्ठ तनाव क्या होगा दोस्तों, ज़्यादा होगा, उस कंडीशन में उसका मान क्या होगा, कम। आ, तो सॉरी ज़्यादा होगा तो वो क्या चढ़ेगा दोस्तों, ऊपर चढ़ेगा, जो मैंने लिख दिया, अगर कम होगा तो वो नीचे आएगा। यही कारण है कि परख नली में ना, जो केस नली होती है दोस्तों, उसके अंदर ना पानी तो चढ़ता है ऊपर और पारे में क्या आता है नीचे, तो ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर हमारे पास क्या है, 65 है। देखो 65 की बात करेंगे, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? जो रूल दिया था ना दोस्तों, गुरुत्वाकर्षण का रूल दिया था वो किसने दिया था, न्यूटन ने दिया था। तो आपका वो करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों न्यूटन, ठीक है भाई। इसको हम क्या कहेंगे, न्यूटन कहेंगे। तो ये आप लोग <coughs> जो इसने नियम दिया था, अब ये नियम देखो मैं आपको बताऊं, हमारे पास क्या था दोस्तों, जो पिंड थे हमारे पास, जिसका एक का द्रव्यमान कितना था एम वन, दूसरे हमारे पास इसका द्रव्यमान कितना था एम टू। यहाँ से लेकर के यहाँ तक की बात करेंगे तो ये दूरी कितनी है आर। मैंने कहा था कि यहाँ पर भी इधर से भी बल लगता है दोस्तों और इधर से भी बल लगता है। इन दोनों पिंडों के बीच में कोई भी हमारे पास ब्रह्मांड में जितने भी सौरमंडल में ग्रह हैं तो उनके बीच में एक आकर्षण बल कार्य करता है और उसी आकर्षण बल को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, इन बल को ही हम लोग क्या बोलते हैं, गुरुत्वाकर्षण। क्या बोलते हैं दोस्तों, गुरुत्वाकर्षण बल हम लोग कहते हैं, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। तो यहाँ हम लोगों को दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों, देखो समझने में। अब मैंने कहा था गुरुत्वाकर्षण बल होता है ना, दोनों जो द्रव्यमान होते हैं दोस्तों उनके गुणनफल के तो क्या होता है, समानुपाती, लेकिन जो दूरी होती है ना दोस्तों उसके वर्ग के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये बात आपको ध्यान रखना है। और यहाँ से हम जब चीज़ों को निकाल के लाएंगे तो ये चीज़ हो जाएगी हमारे पास F बराबर G M one M two बटे क्या हो जाएगा आर स्क्वायर. इसीलिए इस नियम को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, गुरुत्वाकर्षण का नियम, it is given by Newton, ठीक है, सर आइजैक न्यूटन के द्वारा, जो ये आपको ध्यान रखना है, न्यूटन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों हम लोग बात करें, क्वेश्चन नंबर है दोस्तों 65, 66। अब 66 क्या कहता है, पृथ्वी का पलायन वेग है दोस्तों। देखो यार ये मैंने अभी लास्ट वीडियो में भी बताया है, पलायन वेग का मतलब होता है हमारा मन, आप कहते हो गुरुजी इस वस्तु को फेंकते हैं फिर ये वापस आ जाती है, फिर फेंकते हैं फिर वापस आ जाती है, ऐसा क्या करें कि ये वस्तु वापस आए नहीं। इसके लिए आप क्या करोगे, इसको इतना वेग दे दो कि वापस नहीं आएगी। आप क्या करोगे दोस्तों, इस पृथ्वी से, इस पृथ्वी से इसको ऐसा वेग दीजिएगा कि अगर ये इसके गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र में नहीं आए। दोस्तों हमने रॉकेट को छोड़ा यहाँ से, और मैंने आपको बताया था रॉकेट कहाँ से छोड़ी जाती है हमारे इंडिया में, ये दोस्तों श्री सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से छोड़ी जाती है। और ये रॉकेट जाती है दोस्तों ऐसे करके, और पृथ्वी का मान के चलिए गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र यहाँ पर ज़्यादा है, लेकिन यहाँ तक इसकी स्पीड कितनी होनी चाहिए, 11.2 पर किलोमीटर पर सेकंड, मतलब एक सेकंड में कितना भागनी चाहिए ये 11.2 किलोमीटर। तो मेरे पास करेक्ट आंसर क्या होगा, एक सेकंड में option number D 11.2 kilometre per second. Option हमारे पास होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ये डी। क्वेश्चन है 67, जब किसी वस्तु को चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो क्या होगा? कहा था ना मैंने, जब हो जाएगी शादी, हम लोग मेहनत करेंगे, नौकरी लगेगी और क्या मिलेगी हमको, शादी होगी, और शादी होगी तो हम कहाँ जाएंगे, चंद्रमा पे घूमने जाएंगे। तो मैंने कहा था ना हम लोग जाएंगे दो, लेकिन फिर भी हमारा वजन कैसा होगा, कम होगा कि नहीं होगा। उसका कारण क्या है, क्योंकि दोस्तों हमारी पृथ्वी पर हमारी ग्रेविटी कितनी होती है, 9.81 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। कितनी होती है, अब लेकिन दरअसल मैं अगर चंद्रमा की बात करता हूं दोस्तों तो चंद्रमा पे क्या होता है बताओ? चंद्रमा पे उल्टा गेम हो जाता है। चंद्रमा पे हम लोग जाएंगे तो चंद्रमा पे इसकी ग्रेविटी कितनी रह जाती है दोस्तों? इसकी कितनी रह जाती है? एक बटा छः। कितनी रह जाती है? एक बटा छः। अब मैं आपको भार के बारे में बात कर रहा हूँ। भार दोस्तों क्या होता है? भार बराबर होता है दोस्तों डब्ल्यू बराबर क्या होता है? एम जी। क्या होता है? एम जी। मान के चलो आपका पृथ्वी पर दोस्तों भार अगर कितना आ रहा है, भार आ रहा है दोस्तों 600, कितना आ रहा है पृथ्वी पर? 600 न्यूटन आ रहा है। तो दोस्तों चंद्रमा पर कितना रह जाएगा बताओ? चंद्रमा पे दोस्तों पृथ्वी के कितना रह जाता है? पृथ्वी का एक बटा छः, तो 600 में हम लोग इससे काटा पीटी करेंगे तो कितना रह जाएगा? 100 न्यूटन। कितना रह जाएगा? 100 न्यूटन। ये आपको ध्यान रखना है। तो कितना? 600 रह कितना गया? तो हम लोग गए तो दो थे, लेकिन ये तो हमारे एक बटा छः ही रह गया। तो यही कारण है, आपसे पूछा गया है कि पृथ्वी से चंद्रमा पर हम लोग घूमने गए तो उसका भार बढ़ता है। अरे कहाँ बढ़ रहा है? उसका भार क्या होता है दोस्तों? घटता है। यही मेरे पास क्या होगा? करेक्ट आंसर लगेगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन उसके बारे में कोई परिवर्तन ऐसा नहीं है, वह पूर्ण रूप से बाहर ऐसा नहीं भाई तैरने लग जाएंगे, ऐसे हमें तैरना नहीं है। क्वेश्चन नंबर है दोस्तों 68। देखो क्या शानदार क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों जब आते हैं ना तो आप ध्यान रखना, ये पहले उसको पढ़ लेते हैं। सूची एक को सूची दो से क्या करिएगा दोस्तों, सम्मिलित कीजिएगा। नीचे दिए गए कूटों को ध्यान से समझिएगा। अब देखो इसमें ऑप्शन क्या दिया हुआ है, उसको थोड़ा सा ऑप्शन नहीं दिखाई देगा दोस्तों। एक तरफ तो क्या दिया हुआ है राशि, ये ध्यान रखना, एक तरफ क्या दी हुई है राशि, और एक तरफ हमको क्या दिया है दोस्तों मात्रक। अब विद्युत बल का मात्रक बल है तो दोस्तों क्या हो जाएगा डायरेक्ट न्यूटन। आवेश का मात्रक क्या होता है कूलाम। विद्युत विभव का क्या होता है वोल्ट, और धारिता का क्या होता है फेरेड। पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, आपको दिख रहा है क्या? पहले का दूसरा, एक दूसरे का तीसरा। उसके बाद देखो ये दोनों ही मैच कर रहे हैं, ये भी मैच कर रहा है और ये भी मैच कर रहा है। आगे देखो विद्युत विभव का क्या है वोल्ट, तो तीसरे का पहला कहाँ है? तीसरे का पहला यहाँ पर चौथा है, तो मेरे पास ये मिलेगा। तो ये मेरे पास दोस्तों क्या रहेगा ऑप्शन नंबर बी, ये मेरे पास क्या आएगा दोस्तों करेक्ट आंसर आएगा। तो इसमें आपको ध्यान देना है। तो <coughs> अपने <coughs> इस क्वेश्चन को लगाया बी। अब आगे दोस्तों, अब आगे तैरने वाली पोजीशन, भारहीनता क्या होती है, मैंने आपको कहा था कितना एंजॉय आएगा, फील करना आप लोग, ठीक है, वीडियो देखना आप लोगों को कहा भी था कि अगर दोस्तों जी का मान क्या हो जाएगा जीरो, तो मजा आएगा बहुत ज्यादा, हम लोग तैरने लगेंगे। क्या करेंगे? तैरने लगेंगे। इसका मतलब है दोस्तों भार का मान कितना हो जाएगा बताओ, आप फीलिंग लो इस तैरने की। डब्ल्यू बराबर क्या हो जाएगा एम, एम जी। मैंने कहा था ना एम दोस्तों हमेशा क्या रहता है फिक्स रहता है, हमेशा स्थिर। मतलब अगर एक वस्तु का ये है तो ये नहीं बदलेगा। जबकि दोस्तों जो भार होता है, वजन भार होता है, ठीक है, वो क्या होता है दोस्तों बदलता है, वो क्या होता है बदलता है, परिवर्तनशील होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ जी का जो मान है ना दोस्तों, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि जी का मान कितना हो गया जीरो, तो एम गुना क्या करोगे जीरो, तो मेरे पास क्या आ जाएगा डब्ल्यू का मान जीरो, और डब्ल्यू का मान क्या हो रहा है जीरो, तो इसका मान क्या हो जाएगा मेरे पास भारहीनता।
ठीक है, इनका क्या हो जाएगा, भारहीनता। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि हमको भार मतलब हमारा बिल्कुल ऐसा महसूस होने लगेगा हमें वजन ही नहीं है, हमें वजन ही नहीं है, हम लोग तैरेंगे ऐसे करके, क्या होगा, तैरेंगे, तो ये चीज़ हो जाएगी। तो आप गुरुत्वाकर्षण की स्थिति हमारे पास, या ये हो जाएगा, ये देखो भारहीनता होती है, गुरुत्वाकर्षण की स्थिति शून्य होती है, गुरुत्वाकर्षण घटता है, घटता नहीं, गुरुत्वाकर्षण नहीं, ये भी नहीं, हमारे पास करेक्ट क्या होगा आंसर ये होगा, गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति होती है। क्या होती है, गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति होती है, तो ये हमको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी। देखो सेवेंटी की बात करेंगे तो हमारे पास है निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है, तो आप लोग गीली मिट्टी, स्टील, प्लास्टिक, रबड़ होता है दोस्तों। मैंने आपको एक सीक्वेंस लिखाया था, रबड़, लकड़ी, सीसा, ठीक है, एल्युमिनियम, पीतल, स्टील, इस तरह की चीज़ें मैंने लिखाई थी। <coughs> और हीरा ग्रेफाइट, हीरा ग्रेफाइट कार्बाइन सबसे कम प्रत्यास्थ होता है, तो मैंने आपको सबसे ज़्यादा किसको बताया था, रबड़ को बताया था, तो उसमें ऑप्शन हमारे पास दिया हुआ है इस चीज़ में। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर है दोस्तों सेवेंटी वन। अब पहले के ज़मानों में जो अपने पिताजी हैं, दादा हैं, जो भी लोग हैं, तो पहले एच एम टी की घड़ियाँ चला करती थी। आप देखते तो चमकती थी रात को, और एच एम टी कंपनी इस घड़ी को बनाती थी। घड़ी के अंदर दोस्तों क्या होती थी, चाबी, जैसे आप देख रहे हो इसमें क्या होती है, चाबी होती है ना, तो इसमें चाबी हुआ करती थी दोस्तों, और उस चाबी को मैट देते थे हम लोग, इससे कान में मैट देते ना, ऐसे मैट देते थे, और मैटने के बाद है ना उसमें क्या हो जाती थी, वो स्प्रिंग दोस्तों दब जाती थी। जैसे मैं आपको बताऊँ, ये हमारे पास इस तरीके से होती थी। देखो इसमें चाबी भरते थे हम लोग ऐसे, और दोस्तों यहाँ पर दोस्तों क्या भरी होती थी, स्प्रिंग, यहाँ पर ऐसे करके, ठीक है, यहाँ पर स्प्रिंग होती थी। अब इसमें जब चाबी भरेंगे ना दोस्तों हम लोग, तो ये क्या होगा, यहाँ पर चाबी जब भरते हैं दोस्तों, तो ये चाबी है ना दोस्तों आगे ऐसे करके ना स्प्रिंग का ना ऐसे करके वजन होता था, तो ये स्प्रिंग ऐसे करके ना छोटी सी हो जाती थी, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके कंप्रेशन हो जाता था। अब धीरे धीरे जब चाबी खत्म होती थी तो फिर ये वापस वही हो जाती थी, ठीक है। तो ये प्रिंसिपल मैन होता था ऐसे करके, तो ये फिर फैल जाती थी, फिर ये घड़ी रुक जाती थी। तो अब हमने ना इसके ऊपर ऐसे करके ना चाबी भर दी, और चाबी भरने के बाद इसमें क्या हो गया दोस्तों, किसको स्टोर कर दिया, स्थितिक ऊर्जा को। किसको स्टोर कर दिया, स्थितिक ऊर्जा को हमने लोगों ने क्या कर दिया, इसके अंदर स्टोर कर दिया। तो यही मेरे पास क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देख रहे हो घड़ी के स्प्रिंग में कौन सी ऊर्जा भंडारित होती है दोस्तों, पोटेंशियल एनर्जी, जिसको हम लोग स्थितिक ऊर्जा बोलते हैं, दैट इज पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी। तो ये हमको बात ध्यान रखनी है। आगे देखो हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर है मेरे पास 72, क्वेश्चन नंबर 72। तो ये साबुन के कपड़ों की बेहतर सफाई क्यों सहायक होती है? देखो साबुन के कप, साबुन कपड़ों की सफाई के लिए बेहतर क्यों साबित होता है दोस्तों? हम कपड़ों पे दोस्तों जब साबुन रगड़ते हैं हाथ के द्वारा ऐसे कर करके, ऐसे मल मल के धोते हैं, तो दोस्तों उसका क्या हो जाता है, पृष्ठ तनाव क्या हो जाता है, कम। क्या हो जाता है उसका पृष्ठ तनाव दोस्तों क्या हो जाएगा, कम। और पृष्ठ तनाव कम होने के कारण दोस्तों, ठीक है, पृष्ठ तनाव क्या हो जाता है, कम, जिससे सफाई होती है, कपड़ों की गंदगी सफाई होती है दोस्तों, गंदगी क्या हो जाती है दोस्तों, दूर हो जाती है, गंदगी उसमें गंदगी निकल जाती है, तो उसका कारण क्या होता है दोस्तों, यही होता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें क्या दिया हुआ है कि गंदी ये घोल के पृष्ठ त्वरण को, यही है भाई, ठीक है, यही इसमें करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर एक है, गंदगी को अवशोषित नहीं, ये भी नहीं दोस्तों, ये भी नहीं, ऑप्शन क्या लगेगा हमारे पास, यह घोल के पृष्ठीय तनन को कम कर देता है, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर हमारे पास है दोस्तों 73, 73 की बात करेंगे, न्यूटन इंटू मीटर का मात्रक है, बताओ। मैंने आपको ये दोस्तों ये आरआरबी 2001 में आया हुआ है, ठीक है। देखो न्यूटन बल का मात्रा हमारे पास कार्य क्या होता है ये बताओ, कार्य होता है दोस्तों बल इंटू क्या होता है, विस्थापन। कार्य क्या होता है, बल इंटू विस्थापन होता है। बल का मात्रा क्या होता है, न्यूटन, विस्थापन का मात्रा क्या होता है, मीटर, और इसमें हो जाएगा newton into metre. Newton into metre को क्या बोलते हैं दोस्तों, जूल, और जूल कार्य का भी मात्रक होता है और साथ में किसका मात्रक होता है, ऊर्जा का। जूल कार्य का भी मात्रक होता है और साथ में किसका होता है, ऊर्जा का भी होता है। तो आपसे क्या पूछा गया है, न्यूटन इंटू मीटर मात्रक है, त्वरण का नहीं है। त्वरण का क्या होता है बताओ, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। बल का क्या मात्रक होता है दोस्तों, न्यूटन होता है, तो ये भी हमारे पास गलत होगा। शक्ति का मात्रक क्या होगा बताओ, ये भी गलत होगा। ये इसका क्या होता है दोस्तों, ये होता है दोस्तों जूल पर सेकंड। क्या होता है, जूल पर सेकंड, या इसको हम क्या बोलते हैं, वॉट, समझ गए। तो बल का मात्रक तो हमने न्यूटन पढ़ लिया, लेकिन ऊर्जा का मात्रक क्या होता है दोस्तों, न्यूटन इंटू मीटर होता है, जो मैंने लिख रखा है। न्यूटन इंटू मीटर को ही हम लोग क्या बोलते हैं, जूल कहते हैं। That is correct answer option number D, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। आगे देखो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 74, दूध से क्रीम निकाल लेने पर क्या होगा। ऐसा ही क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं, अगर लोहे पर जंग लग जाती है तो उसके वजन में क्या होती है, कमी या वृद्धि। दोस्तों क्या होती है, वृद्धि होती है। ऐसा ही सवाल आपको ध्यान रखना है, क्योंकि ये ऐसा ही है कि दूध से दोस्तों क्रीम निकाल लेते हैं, ठीक है, दूध से अगर क्रीम निकाल लेते हैं, आप तरह तरह की आ, अपन लोग मार्केट का सरस का दूध पीते हैं, <clears throat> और जो आजकल तो गायों का भी चल रहा है गोरस, तो कई तरह की डेयरिया वगैरह अवेलेबल है मार्केट में, तो वो सब दोस्तों उससे क्रीम वगैरह निकाल लेती है, और वो हमको ना उसमें कुछ जो मिलाता है क्रीम तो मिलती नहीं, उसमें देखने से नहीं मिलती है, और वेराइटी और चेंज कर रखी गोल्ड और नीली वाली, तो ऐसा कुछ कंसेप्ट है। तो उसमें से अगर क्रीम निकालेंगे दोस्तों उसका घनत्व क्या होगा, बढ़ेगा, घटेगा नहीं, ध्यान रखना। और ये क्वेश्चन टी एस एस सी 2015 के अंदर आया हुआ है। देखो मैंने उससे तुलना करी ना लोहे पर जंग लगने से, आप लोग ध्यान रखना, लोहे पर जंग लगने से क्या होगा, जंग लगने से बाहर में दोस्तों क्या होती है, वृद्धि होती है, ना कि कमी होती है। इसको ध्यान रखना, ये बहुत बार आया पेपर में। क्वेश्चन नंबर है दोस्तों आगे, क्वेश्चन नंबर 75, 75 क्या कह रहा है कि इस्पात के गोले में पदार्थ की मात्रा उसका क्या होती है। देखो इस्पात का एक गोला, स्टील का गोला, और उसमें कोई पदार्थ की मात्रा है। अब इस पदार्थ की मात्रा का मतलब क्या होगा, पदार्थ की, मैंने आपको सीधा सिंपल सा डेफिनेशन बताया था द्रव्यमान का, किसी पदार्थ की द्रव्यमान का, किसी पदार्थ की जो मात्रा होती है उसका जो मापन होता है वही क्या होती है, द्रव्यमान, ठीक है। पदार्थ की, ये लिख देता हूं, आप लोग लिख लो वापस से, पदार्थ की मात्रा का मापन, पदार्थ की मात्रा का क्या होता है दोस्तों, मापन ही क्या कहलाता है, मापन ही द्रव्यमान कहलाता है।
मापन ही क्या कहलाता है दोस्तों? द्रव्यमान कहलाता है। समझ गए? तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? मास। द्रव्यमान को क्या बोलते हैं? मास हम लोग कहते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इस्पात के गोले में पदार्थ की मात्रा उसका क्या होती है दोस्तों? द्रव्यमान होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? मास कहते हैं। ठीक है, द्रव्यमान को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? मास। आगे हम लोग दोस्तों बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर हमारे पास 76 है। 76 की बात करेंगे, देखो आगे <coughs> हमारे पास है द्रव चालित ब्रेक किसके नियम पर कार्य करती है? क्या हुआ? ये सीधा मैंने आपको गाड़ी मंगाई थी यहाँ पे, और गाड़ी को मंगाने के बाद आपको गाड़ी को भी दिखाया था। ये गाड़ी है हमारी, और इस गाड़ी में दोस्तों हम गए बैठ, ठीक है, और आप है ना इस ओडी में बैठ गए ऐसे करके, यहाँ ड्राइवर ही कर रहे भाई साहब। और मैंने कहा था आपसे कि भाई यहाँ पर ऐसा क्या, यहाँ पर मास्टर सिलेंडर है, आपने ब्रेक वाला पैडल दबाया, यहाँ पर हमारे पास ऑयल भरी हुई है। आजकल ज़माना हाइड्रोलिक का है, ठीक है, आजकल ज़माना कैसा है भाई, पावर स्टीयरिंग का है, हाइड्रोलिक ब्रेक का है। तो मैंने कहा था ना हम पैर दबाते एक जगह से तो ब्रेक लगती है चारों पहियों पे। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? ऐसा दोस्तों पास्कल के कारण। किसके कारण हो रहा है ये? ये पास्कल के नियम था ना, पास्कल के नियम के कारण हो रहा है दोस्तों कि हम लोग स्टीयरिंग का मजा ले रहे हैं। वो किसके कारण? पास्कल साहब ने एक चीज़ बताई थी हमको कि दोस्तों अगर इनके उन्होंने एक नियम दिया था, उस नियम को हम लोगों ने कहा था पास्कल का नियम। यदि तरल क्या है दोस्तों, स्थिर अवस्था में, तरल क्या है, स्थिर अवस्था में, ये कंडीशन है दोस्तों, तरल स्थिर अवस्था में है तो ठीक है, तो तरल के प्रत्येक बिंदु पर, यहां लिख देंगे स्थिर अवस्था में है तो तरल के प्रत्येक बिंदु पर, तरल के प्रत्येक बिंदु पर एवं प्रत्येक दिशा में, प्रत्येक बिंदु पर एवं प्रत्येक दिशा में, प्रत्येक बिंदु पर एवं प्रत्येक दिशा में दाब का मान, प्रत्येक बिंदु में प्रत्येक दिशा में दाब का मान दोस्तों एक समान होता है, एक समान होता है। पी एक्स बराबर पी वाई बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, पी जेड। पी एक्स बराबर पी वाई बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, पी जेड। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, तो दैट इज करेक्ट आंसर होगा। आप लोग पूछो कि इसमें क्या आएगा भाई, पास्कल का नियम, बर्नौली, फिर थॉमसन, ये भाई अलग अलग है सारे। इसमें हमारे पास क्या आएगा, option number A, that is Pascal law, जो द्रव चालित ब्रेक में मैंने आपको समझा दिया कि ये रूल क्या होता है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी सेवन, ठीक है, विभिन्न द्रव्यमान के दो पत्थरों को एक भवन से गिराया जाता है, ठीक है। पेन देना भाई, हाँ पेन है, देखो पेन अपने पास है, इसका द्रव्यमान मानो दस के जी है, इसका द्रव्यमान मानो पाँच के जी है। अब बात क्या हुआ, दोनों को ना ऊपर से गिरा दिया भाई, ठीक है, अलग अलग, इसका अलग है, इसका अलग है, एम वन एम टू, दोनों को एक साथ गिरा दिया। अब ये कहना, ये, ये एक आदमी कह रहा था ये तो अलग अलग आएंगे ना भाई, इन्होंने क्या किया, ये एक साथ ही आ गए, एक साथ ही आ गए। मतलब इसमें यही पूछा गया है कि अगर अलग अलग द्रव्यमान के दो पत्थर हैं, उनको एक भवन से छत से ऊपर गिरा दें, ठीक है, तो उनका द्रव्यमान तो दोस्तों फिक्स रहता है। द्रव्यमान पर दोस्तों ग्रेविटी डिपेंड नहीं रहती, आपको फिर मैं बता रहा हूं, इसी कारण है ना दोनों एक साथ आएंगे, क्योंकि दोस्तों जी है ना वो एम पर निर्भर नहीं है, एम पर निर्भर नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। पिंड के, ये जबकि वस्तु के, पिंड के या जो वस्तु हमको है ना उस पर निर्भर नहीं है दोस्तों, ये इस पर पिंड या वस्तु पर निर्भर नहीं है, ये आप लोगों की खोपड़ी में अच्छी तरीके से होना चाहिए, निर्भर नहीं है, ठीक है। ये दोस्तों हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर विभिन्न द्रव्यमान के दोनों पत्थरों को एक साथ गिराया जाता है, तो दोनों पत्थर जमीन पर पहले, एक छोटा पत्थर पहले पहुंचता है, बड़ा पत्थर पहले पहुंचता है, दोनों पत्थर जमीन पर एक साथ पहुंचते हैं, पत्थर की रचना पर निर्भर करता है। अबे दादा दोनों एक साथ पहुंचेंगे, ये कभी तो बड़ा छोटा कुछ नहीं होगा, ऐसा बड़ा छोटा कुछ नहीं होता, यहाँ पर दोनों ही एक समान होंगे दोस्तों। हम लोग किसी में अंतर नहीं करेंगे, ना तो बड़ा भी हमको उतना ही है, छोटा भी हमको उतना ही है। ऐसा क्यों है, हम लोग छोटा बड़ा क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि ये एम पर इस, ये चीज़ निर्भर नहीं है। आगे क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 78 है, ठीक है। 78 क्या कहता है कि अगर यदि, ठीक है, हम लोग देख रहे हैं क्रिकेट की गेंद को किस कोण से मारा जाए ताकि वह अधिकतम दूरी तक जा सके। अब आप लोग सोचो कि दोस्तों अगर मैंने आपको पढ़ाया था, एक गति पढ़ाई थी दोस्तों, प्रक्षेप गति, ठीक है, और उस गति के अंदर मैंने आपको कहा था कि एक गति मैंने कहा था हम लोग ए से कहाँ चले गए, बी पर, ये भी हमारे मन की इच्छा हो गई, हमको जाना था यहाँ से और वहाँ चले गए, जयपुर से जोधपुर जाना था तो जयपुर से जोधपुर चले गए। अब बात आ गई दोस्तों, ठीक है, हमें ऊपर जाना था, फिर हम कहाँ गए, नीचे, तो हमारा ऊपर कोई रहता था, जब समझ रहे हो कौन रहता था, तो ऊपर रहता था, तो ऊपर से कहाँ, ए से कहाँ गए हम लोग, ऊपर वाली मंजिल पे गए, हमको कोई देखना था तो हम ऊपर चले गए, ऊपर से नीचे आ गए। अब हम लोग टेढ़े टेढ़े देख रहे हैं झरोके में होके, हम लोग ऐसे भी चल लिए, ऊपर भी चले गए, अब हम लोग बीच में से होके देखेंगे झरोके में होके, तो यहाँ से चलेंगे दोस्तों तो यहाँ वापस आ जाएंगे। तो इस प्रकार की गति क्या होती है दोस्तों, प्रक्षेप गति। क्या होती है दोस्तों, इसको हम बोलते हैं प्रक्षेप गति, या इसको दूसरे नाम से जानते हैं दोस्तों प्रोजेक्टाइल मोशन। क्या कहते हैं इसको इंग्लिश में, प्रोजेक्टाइल मोशन। इसमें ये होता है दोस्तों, अगर किसी वस्तु को या किसी भी कण को अगर क्षैतिज से किसी कोण पर अगर फेंका जाए तो वो जितनी दूरी तय करती है दोस्तों उसको हम लोग क्या बोलते हैं, परास। क्या बोलते हैं उसको दोस्तों, बोलते हैं परास। और परास को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रेंज। उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, रेंज बोलते हैं हम लोग। तो ये याद ध्यान रखना। अगर दोस्तों यहाँ पर एंगल कितना रहे, कितना रहे दोस्तों यहाँ पर, अगर दोस्तों एंगल रहेगा ना यहाँ पे you square, आप लोग ध्यान रखना हॉरिजॉन्टल वाली जो वैल्यू होती है वो होती है दोस्तों u square sine two theta बटे क्या होता है दोस्तों जी। ये रिलेशन इस हाइट का होता है, जो हमारे पास रेंज है ना ये आर का, सॉरी हाइट का नहीं, ये रेंज are का है। अगर दोस्तों थीटा का मान अगर मैं 45 रख दूंगा तो टू थीटा का मान कितना हो जाएगा दोस्तों, टू इंटू पैंतालीस, तो कितना हो जाएगा बताओ, नब्बे। कितना हो जाएगा, नब्बे। और साइन नब्बे का मान आप लोग निकाल के लाओगे तो बताओ कितना हो जाएगा, you square into sine नब्बे। तो यहाँ मेरे पास जो वैल्यू आएगी दोस्तों बटे जी कितना हो जाएगा, साइन नब्बे का मान आपको अच्छी तरीके से मालूम है कितना होता है, एक बटे जी। तो मेरे पास परास कितनी आएगी, you square बटे जी। आप लोग जी आपको पता होगा, यू आपको दे दिया जाएगा। तो अब यू जैसे कहे आपसे गोला आपने तोप से दागा है तो उस गोले को वेग दिया गया है दोस्तों 10 मीटर पर सेकंड, ठीक, कितना दिया गया है, 10 मीटर पर सेकंड दिया गया है। और अपने ग्रेविटी आपको दे दी है, तो आपको हमारे पास कितनी दूरी तक जाएगा वो आ जाएगा नहीं आ जाएगा।
अब हमको एंगल कितना सेट करना है, इसका कारण है क्योंकि दोस्तों देखो साइन का मान है ना जीरो पे कितना होता है जीरो, नब्बे पे कितना होता है एक, पैंतालीस पर कितना होता है अंडर रूट दो, ठीक है, कितना होता है वन बाई रूट दो, और वन बाई रूट दो का वैल्यू कितना होता है हमारे पास होता है point zero seven, point seven zero seven. अब आप लोग सोचो जीरो यहाँ है, पैंतालीस पर इतना है, नब्बे पे कितना हो रहा है एक, तो हम लोग अगर यहाँ पर नब्बे दूना एक सौ अस्सी कर देंगे तो फिर जीरो हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, तो हम पैंतालीस रखेंगे तब जाके क्या बनेगा नब्बे, और नब्बे का मान क्या होगा एक। इसीलिए हम लोग इसको कितना, ये कौन डिग्री लगेगा दोस्तों, इसमें टाइपिंग एरर है तो ऑप्शन नंबर क्या आएगा, ये क्या नहीं है दोस्तों बी है, ये क्या है दोस्तों बी है ये, तो ये ध्यान रखना है। ये हमारे पास इसका क्या हो गया सेवेंटी एट का क्या कर देंगे दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। अब ये हमारे पास क्वेश्चन दोस्तों इस फिजिक्स की पार्ट सीरीज, इसका पार्ट था दोस्तों फोर, ये सीरीज इस वाले पार्ट को हमने दिया है कंप्लीट। अब जो ऐसा नहीं है कि सीरीज कंप्लीट हो गई है, ऐसा कभी मत सोचना, क्योंकि हमारे पास मैं आपको इतनी चीज़ें ला दूंगा, आप टेंशन मत लो, आप लोग बस पढ़ते रहो, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें आएंगी आपको, आप लगातार बने रहिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। आप टेंशन लेने की साइंस की तो बिल्कुल ज़रूरत ही नहीं है, आपको सारी सब्जेक्ट जो पढ़ा रहे हैं ना, आपको झटका सीरीज लेके आए जेम सर, तो वो कितना आप लोगों को ट्रिक वगैरह दे रहे हैं, हर चीज़ पर टॉपिक दे रहे हैं आपको, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। आपको साइंस की सटीक गोली सीरीज चल रही है, स्पेशल सीईटी के लिए आपको बैच चला रखा है, तो वो आपको ध्यान रखना है, आपको बस पढ़ना है दोस्तों। आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए आप लोग बने रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।